आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है aldehydes and ketones. Aldehydes and ketones basically carbonyl compounds की टाइप्स होती हैं। सो, आज का लेक्चर हमारा पूरा का पूरा carbonyl compounds के बारे में होगा। uh, हम लोग इस लेक्चर के अंदर मुख्तलिफ़ टाइप्स देखेंगे carbonyl compounds की, ठीक है, और देखेंगे कि Chemistry में मुख्तलिफ़ फ्लेवर्स जो हैं वो कैसे जनरेट होते हैं सिंपली functional groups के चेंजेस की वजह से। सेकेंडली हम लोग आज जनरल फार्मूला डिस्कस करेंगे aldehydes and ketones का formula, and at the end हम लोग स्ट्रक्चर डिस्कस करेंगे कि aldehydes और ketones कैसे किस स्ट्रक्चर के अंदर एग्जिस्ट करते हैं। सो, uh, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि carbonyl compounds कहते किन को हैं। Carbonyl कंपाउंड बेसिकली जो वर्ड uh, है ना, ये carbonyl C double bond O से निकला है, ठीक है। अगर किसी कंपाउंड के अंदर ये वाला ग्रुप लगा हुआ हो तो उसको हम carbonyl कंपाउंड बोलते हैं, ठीक है। लेट्स से आपके पास C double bond O and then साइडों के ऊपर एक तरफ को आप CH थ्री लगा दो, ठीक है, और दूसरी तरफ को आप एक एच लगा दो, तो ये जो कंपाउंड बना है this is called a carbonyl compound, क्योंकि इसमें carbonyl group एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। और carbonyl group जो होता है ये कंपाउंड के बीच में भी हो सकता है, कहीं पे भी हो सकता है, ठीक है। सो इसकी जो लोकेशन है carbonyl group की, इसकी वजह से मुख्तलिफ डिफरेंट टाइप्स के कंपाउंड्स बनते हैं, ठीक है, और हर की प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो बाकियों से डिफरेंट होती हैं। सो, आज हम देखते हैं कि मुख्तलिफ जो टाइप्स मैंने कहा ये कौन कौन सी होती हैं, ठीक है। सबसे पहली और सबसे बेसिक जो टाइप है ना वो होती है आपके पास Aldehyde. Aldehyde एग्जैक्टली ये जो ऊपर मैंने चीज़ बनाई है इसी को बोलते हैं, ठीक है। इसमें होता ये है कि आपके पास एक carbonyl group होता है, फॉर एग्जांपल ये आपके पास एक carbonyl group है, आपके पास एक तरफ को कार्बन से एक चेन एक्सटेंड हो रही होती है, फॉर एग्जांपल CH थ्री एक कार्बन चेन है जो कि यहाँ पे एक मिथाइल ग्रुप है या मेथिल ग्रुप है, और आपकी दूसरी तरफ को एक हाइड्रोजन लगा हुआ होता है, ठीक है। और हाइड्रोजन लगने का मतलब ये है कि यहाँ से आगे फिर चेन एक्सटेंड नहीं हो सकती। इन शॉर्ट आप कह सकते हो कि कोई ऐसा कंपाउंड जिसमें carbonyl group जो है एग्जिस्ट्स एट द एंड, तो इसको हम बोलते हैं Aldehyde, ठीक है। और जब एंड पे होगा तो डेफिनेटली चेन को ख़त्म करने के लिए साथ एक अदद हाइड्रोजन भी लगा हुआ होगा, और दूसरी तरफ आपके पास कुछ भी हो सकता है। सो इन शॉर्ट जो जनरल फार्मूला है aldehydes का वो क्या है, आर सी ओ एच, ठीक है। हम इसको यूँ लिखते हैं आर सी ओ एच। इसमें सी ओ जो है ये carbonyl group है, आर आपके पास कोई कार्बन की चेन हो सकती है, और एच आपके पास जो है ये हाइड्रोजन। तो aldehydes में एक तरफ को हाइड्रोजन और एक तरफ को कोई कार्बन की चेन एक्सटेंड हो रही होती है।
ज़रूरी नहीं है कि ये जो एक तरफ को मैं बोल रहा हूँ कार्बन की चेन, ये हमेशा कार्बन ही की चेन हो। फॉर एग्जांपल आप ऐसी सिचुएशन ले सकते हो जहाँ पे आपके पास सी डबल बॉन्ड ओ और साथ में एक एच और दूसरी तरफ को भी एक एच ही लगा हुआ है, ठीक है। अब चूंकि एक तरफ को तो एच लगा हुआ है ना, तो वो रिक्वायरमेंट तो पूरी हो गई जो कि हमने कहा था कि C double bond O exist at the end, तो एंड पे तो एग्जिस्ट कर रहा है definitely. So this is also an aldehyde, ठीक है। और इसका इन पर्टिकुलर जो नाम है वो है फॉर्मल्डिहाइड। इसी तरीके से आपके पास फॉर्मल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड, प्रोपेनल्डिहाइड, ब्यूटेनल्डिहाइड और different types of aldehydes exist करते हैं। सेकेंडली हम एक फॉर्म देख लेते हैं carbonyl compounds की जो कि कहलाती है कीटोन। बेसिकली आपके चैप्टर का नाम भी यही है, aldehydes and ketones. सो हम देखते हैं कि ketones अब किसको बोला जाता है। आपका अगर carbonyl group जो है, सॉरी इसको हम पर्पल से ही लिख लेते हैं, carbonyl group जो है इसके एक तरफ को अगर कोई कार्बन की चेन एक्सटेंड हो रही हो जैसे ऊपर हो रही थी, और दूसरी तरफ को भी अगर कार्बन ही की चेन एक्सटेंड हो रही हो, सो ऐसे कंपाउंड को हम फिर कीटोन बोलते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि carbonyl group exists in between two carbon atoms, ठीक है। उसमें यह था कि carbonyl group के एक तरफ को हाइड्रोजन था और एक तरफ को कोई कार्बन से कोई चेन एक्सटेंड हो रही थी या कोई और भी चीज़ हो सकती है। इसमें आपके पास दोनों तरफ को कार्बन का होना ज़रूरी है। अगर एक तरफ को भी हाइड्रोजन हुआ तो फिर हम उसको अल्डिहाइड बोलेंगे, कीटोन नहीं बोलेंगे, ठीक है। So this is your second type of carbonyl compound. इसके बाद आपके पास एक तीसरी टाइप होती है, बल्कि कीटोन की हम पहले एग्जाम्पल देख लेते हैं। Ketones की एग्जाम्पल में आपके पास आती है एसीटोन, ठीक है। जितने भी आपके पास कंपाउंड्स हैं ना जिनके एंड पे ओ एन ई आ रहा होता है वो सब के सब ketones होते हैं। और इसी तरह हर कंपाउंड जिसके एंड पे वाई डी ई आ रहा होता है, आइड आ रहा होता है, या उसके एंड पे ए एल आ रहा होता है, अल आ रहा होता है, उसको हम बोलते हैं ये दोनों aldehydes हैं, ठीक है। जैसे आप आपके पास मेथनल होता है, एथनल होता है, या आपके पास फॉर्मल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड, या आपके पास मुख्तलिफ aldehydes हैं। इसी तरह ketones में आपके पास ओ एन ई आ रहा होता है, एसीटोन होता है और मुख्तलिफ और भी आपके पास कंपाउंड्स एग्जिस्ट करते हैं। तीसरी टाइप हम लोग देख लेते हैं carbonyl compounds की। Overall basically there are six types of carbonyl compounds आप कह सकते हो। तीसरी टाइप है आपके पास carboxylic acids. ये जो टाइप है इसका पहले आप लोगों ने नाम सुना हुआ होगा, बल्कि इसके बारे में कुछ ना कुछ आपने स्टडी भी किया हुआ होगा। Carbonyl सॉरी carboxylic acid ऐसा कंपाउंड होता है जिसमें आपके पास एक सी डबल बॉन्ड ओ होता है, ठीक है। आपके पास एक तरफ को कोई भी कार्बन की चेन लगी हुई होती है, आप इसको आर बोल लो, और दूसरी तरफ को आपके पास ओ एच ग्रुप लगा हुआ होता है, ठीक है। यानी अगर तो सिंपली यहाँ पे एच लगा होता फिर तो ये एल्डिहाइड बन जाता है ना, यहाँ पे ओ एच लगा हुआ होता है, और ओ एच आपको पता है किसी कंपाउंड में हो, हम लोग लास्ट चैप्टर में पढ़ चुके हैं, उसको क्या बोला जाता है, अल्कोहल या हाइड्रोक्सी ग्रुप ये लगा हुआ है ना, तो इसको हम अल्कोहल बोलते हैं, ठीक है। सो आप कह सकते हो कि carbonyl compound, carboxylic acid is a combination of a carbonyl compound and an alcohol, ठीक है। सो दूसरी तरफ को आपके पास यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, ये कोई कार्बन की चेन भी हो सकती है और ये हाइड्रोजन भी हो सकता है। For example C double bond O O H, और अगर यहाँ पे मैं सी एच थ्री लगा दूँ तो अब ये जो कंपाउंड बन गया है इसको हम बोलते हैं एसिटिक एसिड। आपके जितने भी carboxylic acids होते हैं इनके एंड पे ओइक या इक एसिड्स नाम आ रहा होता है, दे हैव एसिडिक प्रॉपर्टी। ये हम देखेंगे नेक्स्ट चैप्टर के अंदर, चैप्टर नंबर 13 के अंदर, कि इनको हम एसिड्स क्यों बोलते हैं। लेकिन ये आपके पास एसिड्स होते हैं और इनके एंड के ऊपर नाम एक एसिड से ख़त्म हो रहा होता है, ठीक है। इसी तरह आपके पास और भी बहुत ढेर सारे एसिड्स हो सकते हैं, carboxylic acids. चौथी आपके पास जो टाइप एग्जिस्ट करती है, fourth type of compounds, carbonyl compounds, वो है आपके पास acid amides. Acid amides किन चीज़ों को बोला जाता है? अमीनो ग्रुप आपको कुछ याद है? अमीनो ग्रुप, अमीनो होता है एन एच थ्री, अमोनिया का फॉर्मूला है एन एच थ्री। आप अमोनिया के साथ से एक हाइड्रोजन रिमूव कर दो तो क्या बच जाएगा, एन एच टू, और एक बॉन्ड साथ एक्सटेंड हो रहा होगा। और पीछे आप अगर क्या करो कि पीछे आप कोई भी कंपाउंड के लगा दो, ऑर्गेनिक कंपाउंड, लेकिन इस तरीके का कि उसमें carbonyl group भी हो और फिर आगे कुछ और कार्बन की चेन एक्सटेंड हो रही हो। तो ये जो मैंने नीचे फार्मूला लिखा है this is for acid amide. इसमें आपके पास क्या क्या चीज़ें होना ज़रूरी हैं? इसमें आपके पास एक अमीनो ग्रुप या अमीन ग्रुप होना ज़रूरी है, अमाइड ग्रुप, और साथ में आपके पास एक carbonyl group होना ज़रूरी है, ठीक है। So this is an example of acid amide. इसके बाद आपके पास होता है acid halide. Acid halide आप खुद ही अब सोचो ये क्या होना चाहिए। इसमें पहली बात आपके पास एक carbonyl group होता है, ठीक है, एक तरफ को अगेन वही आर की चेन लगी होती है, दूसरी तरफ को क्या होता है कि दूसरी तरफ आपके पास कोई एक हेलोजन लगा हुआ होता है, ठीक है। तो आप कह सकते हो कि acid halide is a combination of halogen and carbonyl group, ठीक है। अ, इसके बाद आपके पास सिक्स्थ टाइप जो होती है ऐसे कंपाउंड्स जिसके अंदर carbonyl group एग्जिस्ट करता है, वो होते हैं आपके पास esters.
ठीक है, आपने लास्ट चैप्टर के अंदर भी कुछ फार्मूलाज देखे थे एस्टेरिफिकेशन के। एस्टर बोला जाता है ऐसे कंपाउंड को जिसमें आपके पास सी डबल बॉन्ड ओ होता है, एक तरफ को एक अल्काइल चेन लगी हुई होती है और दूसरी तरफ को instead of, you know ending this chain आप ऐसा करो कि यहाँ पे एक oxygen लगाओ और उसके साथ अगेन एक चेन आगे एक्सटेंड करा दो। ठीक है, सो ये जो मैंने जनरल फार्मूला लिखा है this is for esters. For example आप सी डबल बॉन्ड ओ और ओ ये दरमियान में लगा होता है और दो तरफ को कोई भी चीज़ हो सकती है। ठीक है, अगर सी डबल बॉन्ड ओ या सी ओ टू जिसको आप बोल सकते हो ओवरऑल, ये चीज़ कंपाउंड के मिड में लगी हुई हो तो उसको हम बोलते हैं एस्टर। और अगर सी डबल बॉन्ड ओ सात ओ या सी ओ टू आप कह सकते हो, ये चीज़ कंपाउंड के एंड पे लगी हुई हो, एंड पे लगने का मतलब है एक तरफ को हाइड्रोजन होगा फिर और दूसरी तरफ को आर होगा, तो फिर हम इसको बोलते हैं carboxylic acid. सो आप कह सकते हो कि एस्टर और carboxylic acid का वही ताल्लुक है जो कीटोन का और अल्डिहाइड का है, क्योंकि कीटोन और अल्डिहाइड में क्या फ़र्क है? कीटोन में आपके पास carbonyl group मिड में लगा होता है, अल्डिहाइड में carbonyl group एंड पे लगा होता है। इसी तरह सी ओ टू ग्रुप अगर कंपाउंड के मिड में लगा हो तो उसको हम बोलते हैं एस्टर, और सी ओ टू ग्रुप कंपाउंड के एंड पे लगा हो तो उसको हम बोलते हैं carboxylic acid. ठीक हो गया। सो ये आपके पास लास्ट फॉर्म है एस्टर जिसको हम बोलते हैं। इसके बाद हम एक छोटा सा रिव्यू कर लेते हैं कि ऊपर हमने जितने भी ये कंपाउंड्स देखे हैं ये कौन-कौन से हैं। सबसे पहली जो हम लोगों ने देखे वो थे आपके पास aldehydes, carbonyl compounds की टाइप। Aldehydes में आपके पास क्या था कि एक carbonyl group था, ठीक है, एक तरफ को आपके पास आर चेन थी और दूसरी तरफ को एच लगा हुआ था। ठीक है, अ, दूसरे नंबर पे आपने देखा कीटोन। कीटोन में क्या शर्त थी, एक तरफ को आपके पास आर चेन थी और दूसरी तरफ को भी आर ही चेन थी, इसको आप आर प्राइम कह लो, मतलब ये दोनों सेम होना ज़रूरी नहीं है। थर्ड नंबर पे आप देख लो, हम लोगों ने carboxylic acids देखे थे। carboxylic acid, इसमें आपके पास क्या था, carbonyl group था, एक तरफ को आर था और दूसरी तरफ को ओ एच लगा हुआ था, ठीक है, या हाइड्रोक्सी ग्रुप या अल्कोहल और carbonyl group था। और फोर्थ नंबर पे आपके पास हम लोगों ने देखे थे acid amides. Acid amides में आपके पास क्या होता है, अगेन आपके पास आर होता है, सी डबल बॉन्ड ओ होता है और यहाँ पे आपके पास अमीन ग्रुप लगा होता है एन एच टू। फिफ्थ नंबर पे हम लोगों ने कौन से कंपाउंड देखे थे, acid halide.
Acid halides के अंदर क्या था कि आपके पास carbonyl group था, एक तरफ को एक अल्काइल चेन लगी हुई थी और दूसरी तरफ को आपके पास एक हेलोजन लगा हुआ था, ठीक है। और सिक्स नंबर पे हम लोगों ने esters देखे हैं, जिसमें आपके पास एक तरफ को carbonyl group लगा हुआ है, carbonyl group के एक तरफ को एक चेन है और दूसरी तरफ को ओ, और फिर आपके पास एक नई चेन एक्सटेंड हो रही है, ठीक है। और ये जो ओ है ये आपके पास, वैसे आपको पता है अगर किसी कंपाउंड के बीच में ओ लगा हुआ हो, वैसे ही यहाँ पे आर कोई एक चेन हो, दूसरी तरफ कोई एक और चेन हो और दरमियान में ओ हो, तो ऐसे कंपाउंड को क्या बोलते हैं? ऐसे कंपाउंड को हम एथर बोलते हैं या ईथर जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, एथर बोलना चाहिए वैसे। और एस्टर जो है ये बेसिकली आप कह सकते हो कि it is a combination of ether and carbonyl, ठीक है। आप देखो कि इन सब की लेफ्ट हैंड साइड सेम है, इन सब कंपाउंड्स में ये जो मैंने अभी ड्रॉ किए हैं, ये चीज़, ये चीज़, ये सब में सेम है, ठीक है। फ़र्क सिर्फ इस चीज़ से पड़ता है कि आप बीच में एक्स्ट्रा क्या डाल रहे हो, ये दूसरी चीज़ जो आप साथ डाल रहे हो ये क्या चीज़ है, और इस चीज़ की प्रेजेंस की वजह से पूरी एक नए कंपाउंड की कैटेगरी बन जाती है और इसको हम Chemistry में बोलते हैं कंपाउंड का फ्लेवर होना, ठीक है। देखो आप मुख्तलिफ फ्लेवर्स, जिस तरह आपने इस चीज़ को आप कह लो कि ये शुगर है, R C double bond O, और ये जो आप जो भी चीज़ अटैच कर रहे हो ये एक फ्लेवर है। For example you can put sugar और बीच में आप कोला फ्लेवर डाल सकते हो, आप बीच में ऑरेंज फ्लेवर डाल सकते हो, आप मैंगो फ्लेवर डाल सकते हो, और सारों से डिफरेंट टाइप का आउटपुट जनरेट होगा, या आप कह सकते हो मुख्तलिफ टाइप के कंपाउंड्स बनेंगे जिनकी प्रॉपर्टीज़ एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ होती हैं, ठीक है। सो आपके पास जब आ, किसी कंपाउंड में H लगा हुआ है तो इसको हम एल्डिहाइड बोलेंगे। अगर आपके पास एक आर ग्रुप लगा हुआ है तो हम इसको कीटोन बोलेंगे। अगर आपके पास एक अल्कोहल और एक कार्बोनाइल का कॉम्बिनेशन है तो हम इसको carboxylic एसिड बोलेंगे। अगर आपके पास अमीन ग्रुप और carbonyl group का कॉम्बिनेशन है तो हम इसको एसिड अमाइड बोलेंगे। अगर आपके पास हेलोजन और कार्बोनाइल का कॉम्बिनेशन है तो हम इसको एसिड हेलाइड, और फाइनली अगर आपके पास एथर और carbonyl group का कॉम्बिनेशन है तो इसको हम एस्टर बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे लेक्चर का पहला पार्ट ख़त्म हो गया। अब हम लोग जनरल फार्मूला के बारे में बात करते हैं। General formula of carbonyl compounds, या इन पर्टिकुलर हम Aldehydes और ketones के बारे में बात करेंगे। uh, सबसे पहले तो इस मेथड को डिराइव करने के लिए मैं आपको अल्केन्स के ऊपर लेके जाऊंगा। अल्केन्स आपको याद है कि अल्केन्स का फार्मूला क्या होता है, जनरल फार्मूला। पहले आप सिंपल सा कोई भी अल्केन बना लो ना, और यहाँ डॉट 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 लगा दो, और फिर आगे अगेन आपके पास अल्केन्स में हर कार्बन के ऊपर और नीचे दो हाइड्रोजन्स होते हैं, ठीक है।
और जो एंड वाले दो कार्बन्स होते हैं या जहाँ पे आपकी चेन्स ख़त्म हो रही हैं वहाँ पे आपके पास दो हाइड्रोजन्स एक्स्ट्रा भी लगे हुए होते हैं, ठीक है। तो आप यूँ कह लो कि अगर आपके पास N number of carbon atoms हैं तो हाइड्रोजन कितने होंगे? अगर मेरे पास पाँच कार्बन्स हों तो दस हाइड्रोजन्स तो उसके ऊपर नीचे लगे हुए हैं और दो एक्स्ट्रा भी होंगे जो साइडों पे होंगे, यानी two times five plus two, या आप कह सकते हो कि अगर एन हो तो two times N plus two, और ये जो प्लस टू है ये साइडों वाले हैं। अच्छा, आप सोच रहे होगे कि अल्केन मैंने हमेशा सीधा सा इस तरह का क्यों लिया है, मैं अगर थोड़ा सा डिफरेंट अल्केन ले लेता, for example C C C and C, this is also an alkane, और इस पर अगर आप हाइड्रोजन्स देखो तो यूँ करके लगे हुए होंगे। अब इसमें आप वो वाली बात डायरेक्टली नहीं अप्लाई कर सकते कि आपके पास सबके ऊपर दो दो लगे हुए हैं और दो एक्स्ट्रा भी लगे हुए हैं। एक्चुअली अब इसमें ये हो रहा है कि सबके ऊपर दो दो नहीं लगे हुए, इसके ऊपर तो दो लगे हुए हैं और इसके ऊपर भी दो लगे हुए हैं, इस पर भी दो लगे हुए हैं, ठीक है, यानी तीन कार्बन के ऊपर तो दो दो हैं, लेकिन इस वाले के ऊपर एक लगा हुआ है, ठीक है। तो आप यूँ कह लो कि इस वाले के ऊपर जो एक लगा हुआ कम है ना, यहाँ पे कॉर्नर्स अब तीन बन रहे हैं, यानी ये वाले तीन एक्स्ट्रा भी तो हैं, overall number of hydrogen atoms again इतने ही हो जाएंगे, ठीक है। So this is the general formula for alkanes. अब आप क्या करो, हम स्ट्रेट चेन पे वापस चले जाते हैं। इसमें से आप कोई भी एक हाइड्रो कार्बन एटम लो, लेट्स से कि मैं ये वाला कार्बन एटम लेता हूँ, ठीक है, और इस कार्बन एटम के साथ से ही जो हाइड्रोजन है ना, इनको मैं रिमूव कर देता हूँ। अब इसके कितने बॉन्ड्स खाली रह गए हैं कार्बन के? दो बॉन्ड्स। और आप इन दो पे क्या करो कि डबल बॉन्ड करके एक oxygen लगा दो, ठीक है। अब ये जो कंपाउंड बन गया है, अब ये एक कीटोन बन गया। इसी तरह अगर मैं ये करता कि अगर मैं इस लोकेशन से बॉन्ड्स ना हटाता हाइड्रोजन के, बल्कि मैं किसी एंड की लोकेशन से, यानी दो कॉर्नर्स बन रहे हैं ना, एक ये वाला और एक वो वाला, इस कॉर्नर से अगर मैं दो हाइड्रोजन हटा देता, ठीक है, और यहाँ पे अगर मैं डबल बॉन्ड ओ लगा देता तो अब ये एक अल्डिहाइड बन जाता, ठीक है। इन शॉर्ट आप कह सकते हो कि आप सिंपली एक अल्केन लो और उसके अंदर डीहाइड्रोजनेशन कर दो, डीहाइड्रोजनेशन, आप उसकी डीहाइड्रोजनेशन कर दो, उसके अंदर से हाइड्रोजन रिमूव कर दो, और फिर क्या करो, उसके अंदर ऑक्सीडेशन भी करो, उसकी, उसमें oxygen भी डाल दो, तो वो जो कंपाउंड बनता है वो या तो अल्डिहाइड होता है या वो कीटोन होता है, ठीक है। सो बेसिकली आप कह सकते हो कि C N H two N plus two था ना, सो अब क्या होगा कि ये जो प्लस टू हम कर रहे थे ना, दो हाइड्रोजन ये वाले जो थे ये अब नहीं होंगे, ये वाले जो होंगे अब ये ख़त्म हो जाएंगे और इनकी जगह एक oxygen आ जाएगा। So this is your general formula C N H two N O, ठीक है। यानी जितने भी कार्बन्स होंगे हाइड्रोजन्स उससे डबल होंगे और एक आपके पास oxygen लगा हुआ होगा कंपाउंड के अंदर।
अच्छा, एक और पॉइंट मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि अक्सर ऐसा होता है कि आपके पास एक कंपाउंड है, इसमें एक carbonyl group यहाँ पे है और एक यहाँ पे भी लगा हुआ है, ठीक है। फिर हम इसको बोलते हैं कि ये, अ, डाई carbonyl group लगा हुआ है, या आप यूँ बोलोगे सॉरी डाई एल्डिहाइड है या डाई कीटोन है आपके पास, ठीक है। सो ये जो फार्मूला ऊपर हमने डिराइव किया है ये सिंगल, अ, carbonyl group के लिए है, ठीक है। अगर दो हों तो फिर उसके लिए ये नहीं होगा। और as far as your course is concern तो हम लोग सिंपली एक, अ, carbonyl group वाले कंपाउंड्स को डिस्कस करेंगे, ठीक है। अ, this is, uh, it for general formula. और फाइनली हम लेक्चर को कंक्लूड कर देते हैं स्ट्रक्चर के बारे में बात करके कि जो आपके पास carbonyl compounds हैं, ये aldehydes एंड ketones, इनका स्ट्रक्चर क्या होता है। आपके पास सी डबल बॉन्ड ओ है, ठीक है, और दो तरफ आपके पास दो आर्म्स खाली होती हैं, यहाँ पे कुछ भी दो चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। यहाँ पे कोई एक चेन लगा दो, यहाँ पे कोई एक और चीज़ लगा दो, वो carbonyl कंपाउंड ही रहेगा। अ, होता यह है कि ये जो एंगल है ना, ये 120 डिग्रीज होता, ये तीनों एंगल्स जो हैं ये 120 डिग्रीज होते हैं, ठीक है। और ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर प्लेनर होता है, यानी एक सफ़े के ऊपर आप इस पूरे पूरे स्ट्रक्चर को रख सकते हो। और ये एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड होता है। एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन में वैसे भी आपको याद होना चाहिए कि 120 ही के एंगल्स होते हैं तीन, अ, ऑर्बिटल्स के अंदर। ये आपके पास तीन एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल्स हैं, ठीक है। और यहाँ पे चौथा आपके पास एक oxygen का पाई होगा। So this is it for structure. आपके पास aldehydes में भी यही केस होता है और ketones में भी यही स्ट्रक्चर होता है। फाइनली एक मैं आपको बात बता दूं कि ये जो oxygen यहाँ पे आपने अटैच किया हुआ है ना, oxygen में आपके पास यूँ हो रहा होता है कि oxygen के एटॉमिक नंबर क्या है oxygen का, oxygen होता है hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen 8 number पे है ना। सो फर्स्ट शेल में आ गए दो इलेक्ट्रॉन्स और लास्ट शेल में छः electrons. So 1 2 3 4 5 and 6 electrons. और फिर जब आप इसका डबल बॉन्ड बना रहे हो तो बेसिकली यहाँ पे कार्बन के साथ दो बॉन्ड्स, यहाँ पे एक कार्बन और कार्बन के दो बॉन्ड्स आपने यूँ बना दिए हैं, ठीक है। So these are now the two bond pairs. और यहाँ पे दो आपके पास ये वाला और ये वाला, इनको हम बोलते हैं, ये आपके पास अब लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, लोन पेयर्स या लोनली पेयर्स, अकेले, इनका कोई काम नहीं है। सो आपके पास लोन पेयर्स होते हैं जिसकी वजह से oxygen यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है ज़्यादा, ठीक है। हम इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में बात करेंगे जब हम इनका, अ, कैरेक्टर डिस्कस करेंगे carbonyl group का, ठीक है। So this is it for this lecture. इससे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लोग इंशाल्लाह I U P A C nomenclature discuss करेंगे, I U P A C nomenclature और मुख्तलिफ कॉमन नेम्स और जनरल नेम्स जो हैं aldehydes, ketones के और इन पर्टिकुलर किसी भी carbonyl compounds के, वो डिस्कस करेंगे।